आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील। देश कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत 150 करोड़ टीके लगाने की दिशा में निरंतर आगे बढ़ रहा है। कोरोना वायरस का नया वेरिएंट मिलने से चिंताएँ बढ़ी हैं। इसे देखते हुए श्रोताओं से हमारी अपील है कि यथाशीघ्र दोनों टीके लगवाएँ और अन्य लोगों को भी टीके लगवाने के लिए प्रेरित करें। कृपया तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ़ रखें। कोविड से संबंधित किसी भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार, सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रदेश में पंचायत चुनाव फ़िलहाल स्थगित, कैबिनेट ने लिया फैसला। अनुसूचित जनजाति कन्याओं की साक्षरता बढ़ाने के लिए कन्या शिक्षा परिसरों के लिए एक हज़ार आठ सौ सतहत्तर करोड़ से अधिक की राशि मंजूर की गई। राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने आज भोपाल में पिछले पाँच दिनों से चल रहे अंतर्राष्ट्रीय वन मेले का समापन किया और भोपाल में किया जाएगा वर्ष 2022-23 का युवा खेल उत्सव, खेलो INDIA योजना के लिए 215 करोड़ तिरपन लाख रुपए को मिली मंजूरी। अब समाचार विस्तार से। मध्यप्रदेश में पूर्व में घोषित त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव फ़िलहाल रोक दिए गए हैं। राज्य कैबिनेट की बैठक में लिए गए अहम निर्णय की जानकारी प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने दी। बाद में पंचायत चुनाव के अध्यादेश को निरस्त करने संबंधी प्रस्ताव के संबंध में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राज्यपाल मंगूभाई पटेल से मुलाकात की और अध्यादेश वापस लेने का प्रस्ताव राज्यपाल को दिया। इसके पहले आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक हुई, जिसमें पंचायत चुनाव को फ़िलहाल स्थगित करने का निर्णय लिया गया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज आकाशवाणी से प्रसारित मन की बात कार्यक्रम में कोरोना के नए वेरिएंट से सावधान रहने की अपील की। श्री मोदी ने लोगों से नए साल को बेहतर बनाने का संकल्प लेने का आह्वान किया। उन्होंने सर्बिया के विद्वान मोमिर निकिच का उल्लेख किया, जिन्होंने एक द्विभाषी संस्कृत सर्बियाई शब्दकोश का संकलन किया है। श्री मोदी ने मंगोलिया के तिरानवे वर्षीय प्रोफेसर गेंडेधरम का भी उल्लेख किया, जिन्होंने पिछले चार दशकों के दौरान भारत के लगभग चालीस प्राचीन ग्रंथों का मंगोलियाई भाषा में अनुवाद किया है। स्वच्छ भारत के बारे में श्री मोदी ने एनसीसी कैडेटों के पुनीत सागर अभियान का भी उल्लेख किया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने मध्यप्रदेश निवासी ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह को याद किया, जिनकी तमिलनाडु में हुई हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। श्री मोदी ने कहा कि कैप्टन वरुण सिंह को इस वर्ष अगस्त में शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया था।
प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की कन्याओं की साक्षरता का प्रतिशत बढ़ाने और गुणात्मक सुधार लाने के उद्देश्य से जनजातीय कार्य विभाग के कन्या शिक्षा परिसरों के लिए अठारह सौ सतहत्तर करोड़ से अधिक की पुनरीक्षित राशि को राज्य मंत्रिपरिषद ने स्वीकृति दी। मंत्रिपरिषद ने पैंसठ कन्या शिक्षा परिसर भवन निर्माण कार्य के लिए अठारह सौ सतहत्तर करोड़ तीस लाख रुपए की मंजूरी दी। साथ ही डायल हंड्रेड सेवा के लिए एफआरवी वाहनों को परियोजना के लिए एक हजार चौरासी करोड़ से अधिक राशि को भी स्वीकृत किया। इसके अलावा मंत्रिपरिषद द्वारा मध्यप्रदेश राजमार्ग निधि नियम 2012 के नियम तीन को संशोधन करने की स्वीकृति भी दी गई। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। इंदौर में कोरोना संक्रमण और नए वेरिएंट ओमिक्रॉन संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग तैयारियों में जुट गया है। पेश है एक रिपोर्ट।
इंदौर जिले में पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना संक्रमण के 19 नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही जिले के विभिन्न अस्पतालों में उपचाररत कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या 120 तक पहुंच गई है। शहर में अब ओमिक्रॉन संक्रमण के मामले भी सामने आने लगे हैं। इसे लेकर जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार इंदौर शहर में विदेश से आने वाले सभी यात्रियों की सघन जांच की जा रही है। संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए जहां शासकीय अस्पतालों में कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए अलग से बिस्तर तैयार किए गए हैं, वहीं निजी चिकित्सालयों को भी 10 प्रतिशत बिस्तर कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए तैयार रखने को कहा गया है। मनिंद्र कुमार दुबे, आकाशवाणी समाचार, इंदौर।
राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने आज भोपाल में पिछले पांच दिनों से चल रहे अंतर्राष्ट्रीय वन मेले का समापन किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि जड़ी बूटियां कई रोगों में लाभकारी हैं। श्री पटेल ने कहा कि इस प्रकार के संकेत मिले हैं कि वन औषधियां कोरोना संक्रमण रोकने में भी सहायक साबित हुई हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन मेले के समापन कार्यक्रम की अध्यक्षता वन मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह ने की। प्रदेश में खेलो INDIA योजना में तीन वर्षों के लिए 215 करोड़ तिरपन लाख रुपए की सैद्धांतिक स्वीकृति दे दी गई है। आज राज्य कैबिनेट की बैठक में यह मंजूरी दी गई। टोक्यो ओलंपिक में प्रदेश के खिलाड़ियों के उत्कृष्ट प्रदर्शन के बाद भोपाल में खेलो INDIA यूथ गेम्स 2022-23 के आयोजन तथा भोपाल को स्पोर्ट्स हब बनाए जाने की दिशा में यह एक महत्वपूर्ण निर्णय है। मंत्रिपरिषद ने इस योजना में भोपाल में अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के निर्माण के लिए तीन वर्षों में पूंजीगत व्यय राशि एक सौ सैंतीस करोड़ साठ लाख रुपए की स्वीकृति दी। वहीं मशीन और उपकरण क्रय के लिए पूंजीगत व्यय राशि अड़तीस करोड़ निन्यानवे लाख रुपए, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की स्थापना और रखरखाव के लिए वर्ष दो हजार तेईस चौबीस से आवर्ती व्यय प्रतिवर्ष राशि पंद्रह करोड़ छप्पन लाख रुपए की मंजूरी दी। साथ ही खेलो INDIA यूथ गेम्स के आयोजन के लिए राजस्व अनावर्ती व्यय तेईस करोड़ अड़तीस लाख रुपए की स्वीकृति दी गई।
गौरतलब है कि केंद्र सरकार मध्यप्रदेश को खेलो INDIA यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी देने की सैद्धांतिक सहमति दे चुकी है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री ने आज क्रांतिकारी सरदार उधम सिंह की जयंती और पूर्व राष्ट्रपति स्वर्गीय डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। जयपुर में होने वाले रोल बॉल राष्ट्रीय टूर्नामेंट में खेलने वाली मध्यप्रदेश की टीम में खंडवा के सिद्ध आनंद जैन को चयनित किया गया। टीम में प्रदेश के कुल बारह खिलाड़ी शामिल किए गए हैं। फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।